आप देखें उजित राज न्यूज सब पर नदर सब की खबर नमस्कार आदाव, सस्रियकाल, मैं सुधिर कुमार शुरुवंसी पलपल की अपडेट के साथ उजित राज न्यूज उत्राखंड से इसी क्रम में आज आपको दिखाते हैं टीरी गडवाल से गौरव डवाल की रिपोर्ट, तो गौरव जी हमारे दर्शकों को आप दिखाएं वहाँ का अभी ताजा हालात क्या है मैं मौजूद हूँ उत्राखंड के तीरी जनपत के चम्बा नगर में, जैसा कि आप देख पा रहे हैं मेरे पीछे लोगों की हलकी फिलकी भीड यहाँ पर नजर आ रहे हाला कि जितनी भीड चम्बा नगर क्योंकि एक ऐसा नगर है जो कम से कम 70-80 गाओं का केंदर बिंदू है, इस केंदर बिंदू पर लगबग हजारों की तदात में आम लोग यहाँ पर चलते थे, रहते थे, अपनी खरिदारी करते थे, लेकिन लॉकडाउन के चलते यहाँ पर कुछ ही लोग आपको दिखेंगे सरकों पर जो अभी खरेदारी कर रहे हैं और एक बजे तक का यहाँ पर टाइम है लोगों को दूर दूर से आना होता है इसलिए हाला कि कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं जो सोसल डिस्टेंसिंग का पालन करते वे नहीं दिख रहे हैं लेकिन पुलिस परसाशन के द्वारा उनसे निवेदन किया जा रहा है उनको बताया जा रहा कि सोसल डिस्टेंसिंग का भी पालन आपको करना है और जैसे कि आप देख पाने में पुछ दुकाने ऐसी हैं जो दुकाने बंद हैं और कई दुकाने जो आवशक सामगरी के दुकाने वो दुकाने खुली हुई हैं तो लॉकडाउन का इसी तरह से पालनगर चलता रहा तो हम लोग कोरोना वाइरस पे विजय पाने में काम्याब होंगे हालां कि अभी यहां पर जन्पा ठीरी के अगर मैं बात करूं तो जन्पा ठीरी में 55 लोग ऐसे हैं जो ठीरी नगर में जो कोरोना वारियर्स की रूप में काम कर रहे थे लेकिन उनको भी क्योंकि वो रैड जोन से ग्रीन जोन में आवागमन उनका हुआ तो उस वज़े से इसके चलते हैं उनको होम करोंटेन करना पड़ा गौरव दोभाल उधितराज न्यूज तिहरी उत्राकर तो ये थी हमारी आज की खास रिपोर्ट फिर मिलते हैं एक नई अपडेट के साथ तब तक देखते रहे हैं उधितराज न्यूज जैहिन जैवाराज